देशभर में कोरोना तेजी से फैल रहा है और दिल्ली में तो आकड़े जिस तरह से पिछले दिनों बढ़े वो काफी चिंता जनक है ऐसे में गाजीपूर बॉर्डर पर हजारों की तादात में जमा किसान कोविड गाइडलाइन्स की धजियां उड़ाते हुए नजर आए कोई भी यहां पर मास लगाता हुए नजर नहीं आया किसी प्रकार की कोई सानिटाइजेशन तो आप भूली जाएं यहां पर लोग ऐसा लग रहा है कि इनको ऐसा लग चुका है कि कोई भी प्रकार्शन यहां पर किसान लेते हुए नजर नहीं आ रहे है प्रदशन कर रहे किसानों से जब पूचा गया तो किसान बोले हमारी विल पावर मजबूत है हमें कुछ नहीं होगा ठंड के दिन हैं जुकाम खासी सभी को हुँ रहा है यह कुरोना है या कुछ और यह तो किसी को भी नहीं पता हमने अपनी जाच कराई लेकिन किसी को कुरोना नहीं है पिर्युकोसन तो ले रहे हैं लेकिन हमारी भील पावर इस्टोंग है और हर तरह से हम मजबूत हैं तो हमें कोई ऐसी दिक्कत हैं नहीं कोई दिखाई नहीं दे रही है ना हमारी नोलिजमें हमें कोई आज तक करोना का पेसिंट मिला ना हमने देखा अब कि आपके साथी कोर कि इसका पता तो सरकार को भी नकिन्यी आघी कोई कि हमने कि यूंण के किसी आदमी काहम ने कोरोना हुआं भीना मासक कैनी रहे ह Bryon ऑर मारे हमने तो का में की एक के बीन देता को रो ना के मारे का है जो काम हुए हर व कल्ट का गया और नियुकराट तो रूप एक की गोडीनि देए और चोदे दिन की बजा साथ दिन रख कर भेज दिए कुछu की लेकिन इन सब के बीच कुछ किसान ऐसे भी थे जो कुरोना को लेकर जाग रुक नजर आए और माना कि कुरोना से बचने के लिए मास्क है ज़रूरी ये जब तक हमें मांगे पूरी नहीं होती है जब में टिके रहेंगेंगे अब उधर आप खड़े जब भी मैंने बोला ने को मगा भाई मांक्स लगाओ तो लगा कुछ ने बाकि अब इजर मजा कमानते चीज को नो कै किसान और करोना दून एक मिली जुली जाती है किसान और करोना कैसा किसान कैसा करोना इसे में सवाल ये कि सिंगो बॉर्डर पर तो कोरोना की जाच के लिए कैम्प लगा दिया गया लेकिन गाजीपूर में ये लापरवाही भारी पड़ सकती है ब्यूरो रिपोर्ट खबर आई एनस